हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो Rajasthan Police constable का मॉडल पेपर नंबर 20 यानी रिवीजन की सीरीज है। 10 मिनट का समय मिलेगा आपको और टॉप इक्यावन क्वेश्चन के आंसर देने हैं। टारगेट रखते हैं 40 क्वेश्चन का, तो जो भी स्कोर बने कमेंट करके बता देना। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, एग्जाम से पहले पहले ऐसे सौ टेस्ट करेंगे तो लाइक शेयर जरूर कर देना। पीडीएफ अगर लेना चाहते हैं रिवीजन करने के लिए तो टेलीग्राम पर मिलेगी, ये नाम सर्च करना Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। और रात को डेली आठ बजे हमारा लाइव टेस्ट होता है, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरुआत। पहला है कि प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किन के द्वारा किया गया था? पहला विदेशी आक्रमण ईरानियों ने किया था, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। दूसरा है कि मगध की प्रथम राजधानी कौन सी रही थी? मगध की पहली राजधानी थी गिरिव्रज या राजगृह जिसे कह दीजिए, फिर पाटलिपुत्र बनी थी, वैशाली भी बनी थी, तो तीन आपका सही। अगला है कि ढोला मारूरा दूहा के लेखक कौन है, किसके द्वारा इसकी रचना की गई थी? कवि कलोल की रचना है, तो राइट आंसर आपका एक है। अगला है कि दुरसा आड़ा ने किस ग्रंथ को पांचवां वेद कहा था और उन्नीसवां पुराण कहा था? दोनों ही नाम याद रखिए। और ये कहा था वेली कृष्ण रुक्मणी री। इस ग्रंथ की रचना की थी पृथ्वीराज राठौड़ ने, पृथ्वीराज राठौड़ जो कि बीकानेर के थे। अगला है कि इनमें से कौन सा नृत्य गुर्जरों का है? तो गुर्जर जाति की महिलाओं के द्वारा चरी नृत्य किया जाता है, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। अगला है कि मल्लीनाथ जी का मेला कहाँ पर बढ़ता है? मल्लीनाथ जी का मेला बढ़ता है तिलवाड़ा बाड़मेर में, ठीक है, लूनी नदी के किनारे पर। और एक पशु मेला भी है जहां पर किस नस्ल का क्रय विक्रय ज़्यादा होता है? थार पर थारपारकर नस्ल जो है क्रय विक्रय जो है सबसे ज़्यादा है। अगला है कि राजस्थान में वृहत सीमांत भ्रंश है वो किसके सहारे फैला हुआ है? तो बूंदी सवाईमाधोपुर की पहाड़ियाँ, पूर्वी भूभाग का हिस्सा जो है। टेरीकोटी खादी का उत्पादन राजस्थान में कहाँ पर होता है? ऑप्शन के आधार पर मांगलोद में, और मांगलोद कहाँ पे है? बारां जिले में, चार आपका सही। अच्छा, सांझी माता किसके माना जाता है? सांझी की माता मानते हैं पार्वती माता को, और राजस्थान में सांझी वैसे प्रसिद्ध है वो नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है, तो राइट आंसर आपका चार नंबर। कनाना, बिलाड़ा, समदड़ी आदि स्थान पर है कौन से नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? तो गेर नृत्य के लिए। गेर नृत्य वैसे भील जाति के द्वारा किया जाता है होली के टाइम पर, और मेवाड़ का प्रसिद्ध है। समदड़ी बाड़मेर वाला एरिया जो है यहाँ पर संत पीपाजी का मंदिर भी बना हुआ है, तो वो भी याद रखेंगे। अगला है कि टीकड़ा जो है वो शरीर के किस भाग का एक आभूषण का नाम है? टीकड़ा आभूषण जो पहना जाता है ये सर का, मस्तिष्क का आभूषण है, डी आपका सही। अगला है कि हिंगलाज माता का मंदिर कहाँ पर है? जहाँ पर मुगल बादशाह अकबर ने भी पूजा की थी। तो हिंगलाज माता का मंदिर बना हुआ है लोद्रवा में, और लोद्रवा है जैसलमेर में। अगला है कि कला, प्रेम और भक्ति का सामंजस्य किस चित्रशैली का है? तो किशनगढ़ चित्रशैली का, और किशनगढ़ चित्रशैली का स्वर्णकाल माना जाता है सावंत सिंह के टाइम का, जिन्हें हम नागरीदास के नाम से भी जानते हैं। और यहीं का प्रसिद्ध चित्र है बनी ठनी।
जिसे भारत की मोनालिसा कहते हैं। अगला है कि अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री राजस्थान के किस राज्य के राजकुमार के प्रेम पास में बंध गई थी? तो ये जालोर में, ठीक है, जालोर में राइट आंसर आपका बी है। अगला है कि विधवा महिलाओं के द्वारा ओढ़े जाने वाली काले रंग की ओढ़नी क्या कहलाती है? तो चीड़ का पोमचा कहलाता है। याद रखेंगे ये राजस्थान में कहाँ का, हाड़ौती के क्षेत्र का ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो राइट आंसर आपका डी इसका सही आंसर है। ओके, और अगला क्वेश्चन आपका है कि एशिया का मीटर गेज का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कौन सा है? ठीक है, तो सबसे बड़ा रेलवे यार्ड है फुलेरा जंक्शन, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा सही। और जोधपुर में महामंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था जो नाथ संप्रदाय का सबसे बड़ा केंद्र और प्रमुख गंदी है? तो ये मानसिंह राठौड़ ने इसका निर्माण करवाया था और नाथ संप्रदाय के माननाथी पंथ की ये शाखा है। I S Devnath जी ने भविष्यवाणी की थी, उसी के लिए मानसिंह ने निर्माण करवाया था। राजसमंद झील के किनारे 25 शिलालेखों में जिन्हें राज प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है, किसके द्वारा लिखी गई थी? रणछोड़ भट्ट तेलंग में, और ये महाराणा राजसी के टाइम की बात है। ठीक है, ये एशिया की सबसे बड़ी प्रशस्ति है जो संस्कृत भाषा में है। अमर काव्य वंशावली एक ग्रंथ है जिस पर यह आधारित है। रामसनेही संप्रदाय का जो प्रार्थना स्थल होता है जहां पर गुरु का चित्र रखा होता है उसे क्या कहते हैं? रामद्वारा कहते हैं। चार रामद्वारा है, सबसे मेन है वो है शाहपुरा भीलवाड़ा का, दूसरा है सिंहथल बीकानेर का, तीसरा है रेण नागौर का और चौथा है खेड़ापा जोधपुर का। अगला है कि एकमात्र मंदिर जहां पर देवी के पीठ का श्रृंगार किया जाता है, देवी की पीठ की पूजा की जाती है, वह ब्राह्मणी माता का मंदिर जो कि सोरसेन बारह में है। इनमें से किसे मरुभूमि की कोकिला कहा जाता है? तो अल्लाह जिलाबाई को कहा जाता है, जिनका संबंध है वो बीकानेर से था और ये प्रसिद्ध मांडरा की गायन शैली के मांडराई का रही है। अगला कि आना सागर झील का निर्माण अर्णोराज ने किस नदी के जल को रोक के करवाया था? तो इन्होंने चंद्रा नदी को रोककर, ठीक है। आना सागर झील है अजमेर में और इसका निर्माण ग्यारह सौ सैंतीस में अर्णोराज ने करवाया था। आहटपुर के लेख में किस शासक को तीन लोकों का तिलक कहा गया है? ये भृत भट्ट द्वितीय को एक आपका सही। अगला है कि बाटूड़ा का कुआं जो कि बाड़मेर जिले में है, किसने बनवाया था? रावल गुलाब सिंह ने। आप बताएंगे बाटूड़ों का कुआं को कहा क्या जाता है, इसका उपनाम क्या है? कौन सा तीर्थ स्थल है जिसे वागड़ का प्रयाग कहते हैं, यानी वागड़ का कुंभ कहते हैं? बणेश्वर धाम को कहा जाता है जो कि डूंगरपुर में है, जहां पर खंडित शिवलिंग की पूजा होती है। नवा टापरा त्रिवेणी संगम बनता है जहां पर। राजस्थान के किस जिले में जरगा पर्वत है? जरगा पर्वत बना हुआ है उदयपुर में। और काली सिंध नदी के संगम पर कौन सा दुर्ग है? काली सिंध और राहु नदी के संगम पर है गागरोन का दुर्ग, और गागरोन का दुर्ग बना हुआ है राजस्थान में झालावाड़ जिले में, जो कि एक जल दुर्ग है।
अगला है कि निम्न में से एक वृक्ष जो राजस्थान का गौरव के नाम से जाना जाता है वो है खेजड़ी, जिसे स्थानीय भाषा में जांटी कह देते हैं, धार्मिक ग्रंथों में जिसे समी कहते हैं। आप बताएंगे कि एकमात्र खेजड़ी का मेला कहाँ पड़ता है। राजस्थान में बेंटोनाइट खनिज का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? तो बाड़मेर के क्षेत्र में। और इनमें से भील महिला राजस्थान की स्वतंत्रता सेनानी रही है, वो है कालीबाई। एक घटना घटित हुई थी जून उन्नीस सौ सैंतालीस में, रास्तापाल की घटना। रास्तापाल की घटना घटित हुई थी डूंगरपुर में। अगला है कि जोधपुर में स्थित किस स्थान को राजस्थान का भुवनेश्वर कहा जाता है? वो कहलाता है ओसिया, जिसे प्राचीन काल में कहते थे उपकेश पट्टनम। ये मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। और नेक्स्ट है कि राजस्थान में राजधानी लोक नर्तना गुलाबों का संबंध किससे है? गुलाबों का जो संबंध है वो किस क्षेत्र से है? कालबेलिया नृत्य से है। कालबेलिया नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने के लिए जानी जाती हैं ये। और आधुनिक भारत का भागीरथ किसे कहते हैं? महाराजा गंगा सिंह को कहा जाता है, जो कि बीकानेर के शासक थे और इन्होंने उन्नीस सौ सत्ताईस में गंग नहर का निर्माण करवाया था, इसीलिए उनको आधुनिक भारत का भागीरथ कहते हैं। अजमेर आने वाला पहला अंग्रेज अधिकारी कौन था? वो था सर टॉमस रो। तो राइट आंसर आपका एक। और मानसिंह के काल में जगत शिरोमणि मंदिर आमेर का निर्माण किसने करवाया था? जगत शिरोमणि का मंदिर का निर्माण करवाया था उनकी रानी कनकावती ने। अगला है कि साधु सीताराम दास कृषक आंदोलन से संबंधित थे। बिजोलिया किसान आंदोलन से, बिजोलिया भीलवाड़ा में और मेवाड़ रियासत का है। अठारह सौ सत्तानवे में शुरुआत हुई थी और उन्नीस सौ इकतालीस तक चला था ये। साधु सीताराम दास ने शुरुआत की थी। राजस्थान में सर्वाधिक नदियों वाला क्षेत्र कौन सा है? सर्वाधिक नदियां जो है वो हाड़ौती के क्षेत्र में है, तो राइट आंसर आपका बी है। और चक्री नृत्य किस जनजाति का लोक नृत्य है? चक्री नृत्य किया जाता है कंजर जाति के द्वारा, तो डी आपका सही आंसर। अगला है कि बिंदोरी नृत्य, ये बिंदोली नृत्य है जो राजस्थान के किस क्षेत्र का प्रसिद्ध है? और बिंदोली नृत्य झालावाड़ जिले में होता है, डी आपका सही। नेक्स्ट है कि मेवाड़ प्रजामंडल की किस महिला ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो वो नारायणी देवी है। ठीक है, नारायण मैन मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में हुई थी माणिक्यलाल वर्मा जी के द्वारा, तो राइट आंसर आपका बी। अगला है कि किसके शासनकाल में कोटा में दशहरे मेले की शुरुआत हुई थी? एक तो कोटा दशहरा मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? कोटा का। इसकी शुरुआत माधोसिंह के टाइम पर हुई थी। जैसलमेर में पति के प्रदेश जाने पर उनके वियोग में गाए जाने वाला गीत कौन सा है? विरह गीत है ये। और जोरावा गीत, जोरावा गीत कहाँ का प्रसिद्ध है? जैसलमेर का, पश्चिमी राजस्थान का। और निम्न में से कौन सी फड़ सबसे पुरानी है, सबसे अधिक चित्रांकन वाली है और सबसे लंबी है? वो है देवनारायण जी की फड़, सबसे छोटी भी है। सबसे प्रसिद्ध फड़ आती है वो है पाबू जी की।
ठीक है, तो राइट आंसर आपका सी है। अगला इनमें से कौन सा असंगत है? जनजाति उपयोजना के अंतर्गत निर्मित बांध है वो जाखम बांध सही है। मारवाड़ का अमृत सरोवर कहा जाता है जुवाई बांध को, ये भी ठीक है। मीठी का सबसे बड़ा बांध है पांचना बांध करौली, ये भी ठीक है। जुवाई बांध बना हुआ है लूनी नदी पर, ये गलत है। जुवाई बांध जुवाई नदी पे है सुमेरपुर पाली में, जिसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। अगला है कि भोजन का अनिवार्य कौन सा, भोजन में क्या अनिवार्य, कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, भी डी आपका सही है। और आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है, तो तना होता है, यानी डी आपका सही। अगला है कि दिवेर का युद्ध कब हुआ था? दिवेर का युद्ध हुआ था अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी में। मेवाड़ का मेराथन जिसे कहते हैं, और महाराणा प्रताप की जीत की शुरुआत इसी से हुई थी। महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब के विरुद्ध किससे विवाह किया था? रानी चारुमती से किया था, जो किशनगढ़ की राजकुमारी थी। और किस लोक देवता को जहां पीर, जिंदा पीर कहा जाता है? गोगोजी को ये नाम दिया था महमूद गजनवी ने। वह संस्कार जो बालक को विद्यारंभ करने हेतु गुरु के पास ले जाते समय किया जाता है वो यज्ञोपवीत संस्कार कहलाता है। तो राइट आंसर आपका चार। और अगला है कि नरहड़ का उर्स या नरहड़ की पीर कहाँ पे बनी हुई है? झुंझुनू जिले में। तो राइट आंसर आपका तीन है। तो ये थे टॉप इक्यावन क्वेश्चन और इक्यावन में से आपका स्कोर क्या है कमेंट करके बता दीजिए। रात को डेली आठ बजे हम लाइव टेस्ट करते हैं, तो वो भी आप ज्वाइन करें। पीडीएफ मिलेगी टेलीग्राम पर, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से, और ये इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज है, यहाँ पर भी ऐड कर सकते हैं। एक और चीज़ आप याद रखिएगा, डेली जिस प्रकार से राजस्थान पुलिस का कर रहे हैं उसे ही हम ग्राम सेवक का भी एक टेस्ट होता है सुपर फास्ट, तो वो भी ज्वाइन कीजिए ताकि आपका रिवीजन होता रहे। तो कर दीजिए लाइक शेयर और मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।